हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे आपकी हिंदी पाठ्य पुस्तक भाग दो, स्पर्श से पाठ सात, जिसमें दी गई है तोप नामक एक कविता, जिसके लेखक हैं वीरेन डंगवाल जी। आइए पहले इनके जीवन परिचय के बारे में जान लेते हैं। वीरेन डंगवाल जी का जन्म टिहरी गढ़वाल ज़िले के कीर्ति नगर में 5 अगस्त 1947 को हुआ। इनकी आरंभिक शिक्षा नैनीताल में हुई। वीरेन डंगवाल उत्तराखंड के कवि हैं। इनकी दो काव्य रचनाएँ हैं, इसी दुनिया में और दूसरी दुष्चक्र में श्रेष्ठा। इसी दुनिया में इन्हें श्रीकांत वर्मा पुरस्कार प्राप्त हुआ। दुष्चक्र में श्रेष्ठा पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ। तोप कविता में भी उन्होंने सामान्य जनता की भूली हुई स्मृतियों को ताज़ा किया है। जिन दृश्यों पर सामान्य जन की दृष्टि नहीं जाती, किंतु वे जीवन को नया अर्थ देते हैं, ऐसे विषयों पर काव्य रचना करना उनकी विशेषता है। तोप कविता में भी उन्होंने सामान्य जनता की भूली हुई स्मृतियों को ताज़ा किया है। चलिए कविता शुरू करते हैं। तो कंपनी बाग के मुहाने पर धर रखी गई यह अठारह सौ सत्तावन की तोप। इसकी होती है बड़ी संभाल, विरासत में मिले। कंपनी बाग की तरह साल में चमकाई जाती है दो बार। पहले इसके शब्दार्थ जान लेते हैं। मुहाना कहते हैं प्रवेश द्वार को, संभाल, देखभाल। विरासत वे वस्तुएँ जो हमें अपने पूर्वजों द्वारा मिलती हैं। अर्थ इस तरह से है, कंपनी बाग के मुहाने पर। अंग्रेज़ों का एक बहुत अच्छा कंपनी बाग होता था। कंपनी बाग ये ईस्ट इंडिया कंपनी ने ही बनवाए थे, इसलिए इसका नाम भी कंपनी बाग था। कंपनी बाग के मुहाने पर, मुहाने प्रवेश द्वार पर धर रखी गई यह अठारह सौ सत्तावन की तोप। वहाँ पर एक तोप रखी गई है जो अठारह सौ सत्तावन की है और ये प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में काम आई थी, तो ये वहाँ पर रखी है। इसकी होती है बड़ी संभाल, विरासत में मिले। कंपनी बाग की तरह साल में चमकाई जाती है दो बार। इसकी होती है बड़ी संभाल और इसकी बड़ी देखभाल की जाती है। जिस तरह से कंपनी बाग की साफ़ सफ़ाई की जाती है, उसी तरह से तोप की भी साफ़ सफ़ाई की जाती है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें ही हमें अंग्रेज़ों से विरासत में मिली थी। और विरासत में मिली चीज़ें कैसी होती हैं बच्चों? बड़े ऐतिहासिक महत्व की चीज़ें होती हैं, जो हमें पुराने अनुभवों और पुरानी परंपराओं की याद दिलाती हैं। और साल में दो बार इसको अच्छी तरह से चमकाया जाता है। वे दो अवसर कौन से हैं? एक तो 26 जनवरी और एक 15 अगस्त। ये दो राष्ट्रीय पर्व हैं। इन दो अवसरों पर कंपनी बाग को और तोप को बहुत ही अच्छी तरह से चमकाया जाता है। व्याख्या इस तरह से है। कवि कहते हैं कि कंपनी बाग के प्रवेश द्वार पर एक तोप धरोहर के रूप में रखी गई है। यह तोप अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में काम आई थी। इसकी और कंपनी बाग की दोनों की बड़ी देखभाल की जाती है, साफ़ सफ़ाई की जाती है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें हमें अंग्रेज़ों से विरासत में मिली हैं और विरासत में मिली चीज़ें ऐतिहासिक महत्व की चीजें होती हैं, इसलिए इनको सजाया संवारा जाता है। तोप को साल में दो बार चमकाया जाता है। वे दो राष्ट्रीय पर्व हैं, 15 अगस्त और 26 जनवरी। इन दो अवसरों पर कंपनी बाग और तोप दोनों को अच्छे से चमकाया जाता है। अब आगे, सुबह शाम कंपनी बाग में आते हैं बहुत से सैलानी। उन्हें बताती है यह तोप कि मैं बड़ी जबर उड़ा दिए थे मैंने अच्छे अच्छे सूरमाओं के धज्जे अपने जमाने में। शब्दार्थ, सैलानी कहते हैं पर्यटक, जबर का अर्थ है जबरदस्त, शक्तिशाली, सूरमा वीर, धज्जे का अर्थ है चीथड़े। अर्थ इस तरह से है, सुबह शाम कंपनी बाग में आते हैं बहुत से सैलानी। सुबह और शाम कंपनी बाग में घूमने के लिए बहुत से पर्यटक आते हैं। अब ये तोप क्या है, अपने जमाने की बात कर रही है। उन्हें बताती है ये तोप, ये तोप उन्हें क्या बताती है, उन्हें बताती है कि मैं बड़ी जबर थी, मैं बड़ी शक्तिशाली थी, उड़ा दिए थे मैंने अच्छे अच्छे सूरमाओं के धज्जे अपने जमाने में। और तोप बताती है कि मैंने अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में इतना जबरदस्त कार्य किया था कि मैंने अच्छे अच्छे सूरमाओं के धज्जे चीथड़े चीथड़े कर दिए थे। कब कर दिए थे? अपने जमाने में, अपने टाइम में। व्याख्या इस तरह से है, कवि कहते हैं हर रोज सुबह और शाम के समय बहुत से पर्यटक कंपनी बाग में घूमने के लिए आते हैं। तोप यह बताती है सबको कि मैं अपने जमाने की बड़ी ताकतवर थी, बड़ी शक्तिशाली थी। मैंने अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में जबरदस्त कार्य किया और मैंने अच्छे अच्छे शूरवीरों के चीथड़े चीथड़े उड़ा दिए थे अपने जमाने में। चलिए अगला पद पढ़ते हैं। अब तो बहरहाल छोटे लड़कों की घुड़सवारी से अगर यह फारिग हो तो उसके ऊपर बैठकर चिड़िया ही अक्सर करती हैं गपशप। कभी-कभी शैतानी में वे इसके भीतर भी घुस जाती हैं, खासकर गोरैये। वे बताती हैं कि दरअसल कितनी भी बड़ी हो तो एक दिन तो होना ही है उसका मुंह बंद। शब्दार्थ, बहरहाल, फिलहाल, आजकल, फारिग खाली टाइम, खाली समय, गपशप बातें करना, शैतानी शरारत, दरअसल वास्तव में। अर्थ इस तरह से है। अब तोप इस समय की बात बता रही है। अब तोप ये बता रही है कि तोप आजकल क्या है और जब क्या थी, इन दिनों क्या है। अब स्थिति भिन्न है। पहले वो बहुत जबर थी, किंतु आज यह तोप बिल्कुल शांत और निष्क्रिय कंपनी बाग में खड़ी है। आजकल केवल यह एक दर्शनीय वस्तु बनकर रह गई है। कवि बताते हैं कि अठारह सौ सत्तावन में जिस तोप ने इतना आतंक मचा रखा था, वो आज बेबस और लाचार कंपनी बाग में खड़ी है। कवि बताते हैं कि अब तोप क्या है, अब तो बहरहाल, अब फ़िलहाल तोप क्या है? छोटे बच्चों की घुड़सवारी से अगर ये फारिग होती है, अर्थात खाली होती है, फ्री होती है तो उसके ऊपर बैठकर चिड़िया ही अक्सर करती हैं गपशप। तो चिड़ एकांत समय मिल जाता है तो चिड़िया आ जाती हैं इसके ऊपर बैठने और वे आपस में गपशप करती हैं, बातचीत करती हैं। कभी कभी शैतानी में वे इसके भीतर भी घुस जाती हैं, खासकर गोरैये। कभी कभी वे इतनी शरारत करती हैं कि वे इसके भीतर ही घुस जाती हैं। तो आजकल क्या है तो ये छोटे बच्चों का खिलौना बनकर रह गई है और उन्हें बिल्कुल भी डर नहीं लगता है। बच्चे घुड़सवारी करते हैं, गोरैये इसके भीतर घुस जाती हैं। ये बताती हैं कि कोई कितना भी अत्याचारी हो, एक दिन तो होना ही है उसका मुँह बंद। ये बताती हैं कि कोई कितना भी शक्तिशाली हो, कितना भी अत्याचारी हो या कितना भी ताकतवर हो, एक दिन तो ऐसा आता ही है कि उसका वक्त खत्म हो जाता है। एक दिन ऐसा आता है, उसका अंत हो जाता है। तोप कितनी भी ज़बरदस्त थी अपने जमाने में, लेकिन एक समय ऐसा आया कि उसका मुँह बंद हो गया। व्याख्या इस तरह से है, कभी कहते हैं कि पहले यह तोप कितनी भी ताकतवर और विनाशकारी क्यों ना रही हो, किंतु फ़िलहाल आजकल यह खिलौने की तरह काम आती है। इस पर बैठकर छोटे छोटे बच्चे घुड़सवारी का आनंद लेते हैं और जब बच्चे चले जाते हैं, एकांत हो जाता है, तब बहुत सारी चिड़िया इस पर बैठकर गपशप करती हैं और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि कुछ शरारती चिड़िया इसके मुँह के अंदर घुस जाती हैं, खासकर गोरैये। शरारती चिड़िए और बच्चे तोप को एक खिलौने की तरह इस्तेमाल करते हैं और बिल्कुल भी नहीं डरते हैं। ये बताते हैं कि चाहे तो कितनी भी शक्तिशाली क्यों ना रही हो अपने जमाने में, लेकिन एक ना एक दिन तो उसका मुँह बंद होना ही था। अर्थात कवि कहते हैं कि कोई कितना भी अत्याचारी क्यों ना हो, एक दिन एक समय तो ऐसा आता ही है कि उसका भी अंत हो ही जाता है। All the very best, thank you, bye. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।